Genetics practice series to के अंतर्गत यह पार्ट टू की वीडियो है। पार्ट वन में हमने 50 क्वेश्चन की सीरीज अपलोड की थी। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं। इसके अलावा भी बायोलॉजी प्रैक्टिस सीरीज के अंतर्गत एक और सीरीज चल रही है, उस वीडियो को भी आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, T four plasmid of bacteria after removing tumour inducing gene is called Z D N A, R D N A, B D N A या फिर टी डी एन ए। तो जीवाणु का जो टी फोर प्लाज्मिड ट्यूमर है वो उत्प्रेरक जीन को हटाने के बाद कह रहा है क्या कहलाता है। तो देखिए कुछ जीवाणु होते हैं जैसे कि एग्रोबैक्टीरियम हो गया और क्या हो गया ट्यूमीफेसियंस हो गया, उसमें जो है ये जो टी फोर है ना, टी फोर प्लाज्मिड पाया जाता है और इसके दो भाग होते हैं, ट्यूमर उत्प्रेरक करने वाला एक होता है टी आई और इसके अलावा दूसरा जो भाग होता है उसका जीन का हस्तांतरण करने वाला होता है वो टी डी एन ए भाग। तो टी आई जो भाग है ये वाला, इसको काट करके अलग कर दिया जाता है, अतः टी डी एन ए भाग को जीन के हस्तांतरण के लिए उपयोग में लाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, T D N A, D, D option इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी आरएनए अणु में 15% एडिनिन है तो कह रहा है साइटोसिन की मात्रा होगी। If an RNA molecules contains 15% adenine then amount of cytosine will be, कितने परसेंट होगा? तो देखिए जो चार गाफ का नियम होता है उसके अनुसार डीएनए के अणु में जो है एडिनिन की मात्रा थाइमिन के तथा ग्वानिन की मात्रा, जो ग्वानिन है ना, उसकी मात्रा साइटोसिन के बराबर होती है। अब डीएनए अणु में एडिनिन जो अणु है वो किससे अटैच होता है, वो थाइमिन से, और साइटोसिन होता है वो ग्वानिन से युग्म बनाता है। तो ए बराबर कितना हो गया टी और जी बराबर हो गया सी। तो एडिनिन का जो ए है वो कितना है, 15% है, तो 15% है तो थाइमिन कितना हो गया, 15% हो गया। तो इस प्रकार से जो आगे का नियम बनाएंगे उसमें से ये जो ग्वानिन और साइटोसिन है इसका जब निकालेंगे तो ये 35-35% आएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए एक कंफ्यूजन आप ये क्लियर करिए कि पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है आरएनए अणु में। तो ये जो चारगाफ का नियम लागू होता है ये सिर्फ जो है डीएनए के अणु पर लागू होता है, आरएनए पर नहीं। तो यहाँ पे पूछ रहा है आरएनए पर, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, डी, ज्ञात नहीं की जा सकती है, can not be calculated, ये है इसका करेक्ट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा प्यूरिन आरएनए में पाया जाता है? Which purine base is found in RNA? Guanine, thymine, uracil या फिर साइटोसिन। तो हमें पता है कि जो है प्यूरिन बेस कौन कौन से होते हैं, एडिनिन तथा ग्वानिन डीएनए तथा आरएनए दोनों में समान होते हैं। पिरिमिडिन जो बेस होता है वो आरएनए में साइटोसिन तथा यूरेसिल होता है और डीएनए में साइटोसिन तथा थाइमिन होते हैं। तो डीएनए में डीऑक्सीराइबोज तथा आरएनए में राइबोज शर्करा होती है। तो ये जो पूछ रहा है कि कौन सा प्यूरिन, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्वानिन, ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डीएनए और आरएनए के बीच समानता यह है कि दोनों गुम्फित होते हैं, वे में समान शर्करा होते हैं, न्यूक्लियोटाइड के बहुलक होते हैं, में समान पिरिमिडिन होते हैं। The similarity between DNA and RNA is that both, तो इसमें हमें पता है कि इसकी जो है समानता क्या हो जाएगी कि न्यूक्लियोटाइड्स के बहुलक होते हैं। सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आरएनए निर्भर डीएनए पॉलीमरेज क्या बनाता है? RNA dependent DNA polymerase leads formation of विच्छेदी जीन, जीवाणु डीएनए, सी डीएनए या फिर कह रहा बी डीएनए। तो इसमें देखिए आरएनए और आरएनए जो निर्भर डीएनए है वो पॉलीमरेज एंजाइम कुछ विषाणुओं में पाए जाते हैं, यानी कि वायरस में कुछ विषाणुओं में पाए जाते हैं। और इसमें से जो इन विषाणुओं में पाए जाने वाले जो एंजाइम्स है ना वो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम्स होता है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज समूह का एक एंजाइम होता है जो कि आरएनए से डीएनए निर्माण को क्या करता है, उत्प्रेरित करता है। और इसके बाद इस प्रक्रिया में बनने वाले जो डीएनए को है सी डीएनए कहते हैं। तो यहाँ पर सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, सी डीएनए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रसायन डीएनए का कह रहा है इंटरकैलेटिंग कारक है? Which one of the following chemicals serves as an intercalating agent of DNA? तो इसमें से देखिए जो इंटरकैलेटिंग एजेंट इसका जो होगा डीएनए का, वो होगा इसका करेक्ट आंसर ए ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, नाइट्रोसोगुआनिडीन, ए ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, जब एक गुणसूत्र में दो जीन एक दूसरे के बहुत समीप रखे जाते हैं तो उनके बीच में कोई क्रॉसिंग ओवर नहीं होता है, मुश्किल से कोई क्रॉस ओवर देखा जा सकता है, क्रॉसिंग का प्रतिशत बहुत उच्च होता है, केवल दो क्रॉस ओवर देखे जा सकते हैं। When two genes are located very close to each other in a chromosomes, तो इसका जो है करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा मुश्किल से कोई क्रॉस ओवर देखा जा सकता है। कैसे? देखिए जब दो जीन होते हैं उनके मध्य की दूरी बढ़ती है तो लिंकेज की संभावना कम हो जाती है तथा क्रॉसिंग ओवर की संभावना बढ़ जाती है। इसके विपरीत जब गुणसूत्र में दोनों जीन बहुत समीप होते हैं तो क्रॉसिंग ओवर की संभावना कम हो जाती है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये हो जाएगा इसका बी ऑप्शन, मुश्किल से कोई क्रॉस ओवर देखा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉइंट म्यूटेशन होता है। पॉइंट म्यूटेशन क्या होता है? पॉइंट म्यूटेशन या जीन, जीन जो म्यूटेशन है ना, वो जीन में होने वाले परिवर्तन होते हैं और इस प्रकार के म्यूटेशन में जीन के बेस में परिवर्तन हो जाता है। तो यह मुख्यतः दो प्रकार का होता है। कौन कौन सा? एक होता है इसका सब्स्टिट्यूशन, ठीक है, एक होता है सब्स्टिट्यूशन और दूसरा होता है free, frame shift mutation, frame shift mutation. तो इसमें से इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जीन के एक बेस में परिवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत प्रतिपादित किया था। One gene one enzyme hypothesis was proposed by Jacob Monod ने, बीडल व टॉटम ने, लीडरबर्ड व लीडरबर्ग ने, लूरिया व डेलब्रुक ने। तो एक जीन एक एंजाइम का जो सिद्धांत प्रतिपादित किया था वो हुआ, वो की, वो किसने किया था? बीडल व टाटम ने, बीडल व टाटम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जीन, हाँ ये हो गया ना। अगला है, निम्नांकित में से कौन एक स्वप्रतिरोधी बीमारी है? Which of the following is an auto immune disorder? Pernicious anaemia, myasthenia gravis, S C I D या फिर कह रहा है एल्बिनिज्म। तो इसमें से देखिए मिस्थीनिया ग्रेविस जो है ना वो एक क्या है, ऑटो इम्यून रोग है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। इस रोग में होता क्या है, पेशी तंत्र की जो संधि होती है उसको जो है नष्ट करने वाले जो प्रतिरक्षी हैं यानी कि एंटीबॉडीज हैं वो बनने लगते हैं, जिससे पेशियां क्या हो जाती हैं, जो पेशियां हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं, पेशियां कमज़ोर हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार प्रकार के रंग यथा एल्बिनो, हिमालयी एल्बिनो, अगूटी एवं चिनचिल्ला खरगोश की त्वचा में पाए जाते हैं क्योंकि एक जीन में हो सकते हैं अपूर्ण प्रभाविता, एक जोड़ा उत्परिवर्तित समविकल्पी, दो से कम विकल्प रूपी या दो से अधिक विकल्प रूपी। इसमें क्या होगा, एक जीन के सामान्यतः कितने रूप होते हैं, दो रूप होते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं, एलील कहते हैं, एलील कहते हैं। हालांकि दो से ज़्यादा एलील या विकल्प रूपी भी हो सकते हैं। इसी के कारण खरगोश की त्वचा में विभिन्न रंग पाए जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी, दो से अधिक विकल्प रूपी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाई क्रोमोसोम्स पर स्थित तथा पिता से पुत्र को प्रेषित होने वाला कह रहा है जीन कहलाता है। A gene located on Y chromosomes and transmitted from father to son is called अप्रभावी जीन, प्रभावी जीन, होलैंड्रिक जीन या फिर कह रहा है अनुपूरक जीन। तो इसमें से लिंग गुणसूत्र जो होते हैं हमें पता है एक्स तथा वाई के दो भाग होते हैं। कौन-कौन से? एक होता है होमोलोगस तथा दूसरा क्या होता है नॉन होमोलोगस। जो जीन वाई गुणसूत्र के असमजात भाग पर होते हैं वे पीढ़ी दर पीढ़ी केवल पिता से पुत्र में जाते हैं, ठीक है, और ऐसे जीन होलैंड्रिक जीन कहलाते हैं। तो ये हो जाएगा C option, holandric gene. Next question है, निम्न में से कौन सा क्रोमैटिन निर्माण के लिए आवश्यक है? Which of the following is essential for chromatin formation? Histamine, tubulin, myosin या फिर कह रहा है हिस्टोन। तो इसमें से जो हिस्टोन है ना वो एक प्रकार का क्या है, क्षारीय प्रोटीन है। हिस्टोन क्या है, एक प्रकार का क्षारीय प्रोटीन है जो यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है और यह प्रोटीन डीएनए के पैकेजिंग में सहायता करता है, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, क्रोमैटिन का निर्माण होता है। तो हिस्टोन मुख्य रूप से न्यूक्लियोसोम के निर्माण में सहायक होता है। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा D, histone. Next question, cancer है, cancer is uncontrolled mitotic cell division, uncontrolled meiotic cell cell division, both A and B या फिर कह रहा है नन ऑफ द एबो। अनियंत्रित समसूत्री विभाजन, अनियंत्रित अर्धसूत्री विभाजन, ए तथा बी दोनों, या फिर कह रहा है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, अनियंत्रित समसूत्री विभाजन होता है ये, अनकंट्रोल्ड जो है mitotic cell division. Next question है, टी एच मार्गन ने शब्द दिया था कौन सा? समसूत्री विभाजन, अर्धसूत्री विभाजन, सहलग्नता या फिर कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो ये दिया था इन्होंने लिंकेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए, किस पौधों में, किस पौधे में सहलग्नता की घटना सर्वप्रथम देखी गई थी? The phenomena of linkage was first observed in the plant. Lathyrus odoratus, Pisum sativum, Oenothera lamarckiana या फिर कह रहा है धतूरा मीटेल। तो जो सहलग्नता की अवधारणा को है ना सर्वप्रथम किसने देखा था? बेटसन व पुन्नेट। ठीक है, बेटसन और पुन्नेट।
इन्होंने देखा था। किसमें देखा था? लैथाइरस ओडोरेटस, यानी कि मीठी मटर के पौधे में संयुग्मन व प्रतिकर्षण के रूप में प्रस्तुत किया था। बाद में टी एच मॉर्गन ने लिंकेज या संलग्नता का शब्द दिया था। तो यहाँ पर एक करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका, लैथाइरस ओडोरेटस। अगला क्वेश्चन है, विनिमय होता है, crossing over takes place between sister chromatids के, समजात गुणसूत्रों के, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के, एनालोगस के, या फिर कह रहा है डीएनए और आरएनए के। तो जो विनिमय होता है वो विनिमय की घटना क्या होती है? प्रोफेज फर्स्ट के पैकीटीन अवस्था, ठीक है, पैकीटीन अवस्था में समजात गुणसूत्रों के जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स होते हैं ना, उनके non sister chromatids, non sister chromatids के मध्य होती है। तो जीन विनिमय यानी कि जो क्रॉसिंग ओवर की खोज है उसने मार्गन ने ड्रोसोफिला में किया था। तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट होगा, समजात गुणसूत्रों के नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के, non sister chromatids of homologous chromosomes. Next question, उद्यान मटर यानी कि जो पाइसम सेटाइवम है उसकी कह रहा है प्रत्येक शरीर कोशिका में चौदह गुणसूत्र होते हैं, तो इस प्रजाति में संलग्न समूहों की संख्या हो सकती है। इसको पहले देखिए समझ लीजिए, संलग्न समूहों का मतलब क्या है। संलग्न वर्ग की संख्या किसी कोशिका में उपस्थित अगुणित गुणसूत्र यानी कि हैप्लॉइड गुणसूत्रों की संख्या होती है। बस यहाँ से ये सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो कह रहा है कि चौदह गुणसूत्र होते हैं, तो चौदह का हैप्लॉइड निकला, निकाल, निकालेंगे तो कितना होगा, सात। तो ये जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सात। इसी प्रकार से देखिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा है मक्का के पौधे में दस जोड़े, दस जोड़े कितना हो गया, बीस, बीस गुणसूत्र हैं। अब बीस का हैप्लॉइड कितना होगा, दस, तो ये करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा इसका, दस हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कोशिका जिसमें कह रहा है जिसमें गुणसूत्रों के कितने जोड़े हैं, दस जोड़े होते हैं, उसमें कितने संलग्न वर्ग होंगे। तो दस जोड़े का मतलब कितना हो गया, बीस, और बीस का जब हैप्लॉइड निकालेंगे तो कितना हो गया, दस, तो ये कितना हो गया, दस। बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वर्णांध पुरुष की शादी एक वर्णांध, एक वर्णांध पुरुष की शादी एक वर्णांध पुरुष की पुत्री से हो जाती है। कह रहा है तब उसकी संतानों में उनकी कोई भी पुत्री वर्णांध नहीं होगी, सभी पुत्र वर्णांध होंगे, या फिर कह रहा है सभी पुत्रियां वर्णांध होंगी, या पचास परसेंट पुत्र वर्णांध होंगे। एक colour blind man marriage the daughter of a colour blind man, then in their progeny क्या होगा इसमें, उनकी संतानों में कह रहा है कि किस प्रकार की संभावना होगी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, पचास परसेंट पुत्र वर्णांध होंगे। ये fifty percent sons will be colour blind.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव विकास होने के लिए उत्परिवर्तन करना चाहिए। Germ plasm DNA, germ plasm RNA, दैहिक आरएनए, दैहिक डीएनए। तो ये जो है जैव विकास होने के लिए जो है जर्म प्लाज्म जर्म प्लाज्म जो सिद्धांत है ना, उसके अनुसार जीव के शरीर में दो प्रकार के द्रव द्रव्य होते हैं। कौन कौन से? पहला होता है जर्म प्लाज्म, जर्म प्लाज्म, और दूसरा होता है सोमैटोप्लाज्म, सोमैटोप्लाज्म। तो इसमें क्या है कि जर्म प्लाज्म में होने वाले परिवर्तन जो कि आनुवंशिक पदार्थ डीएनए में होते हैं वही अगली पीढ़ी में जाते हैं, वह जैव विकास का आधार बनते हैं। तो यहाँ पर ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, टेम्पलेट सिद्धांत के अनुसार अमीनो अम्ल पहले कह रहा है किसके संपर्क में आते हैं? प्रोटीन, एमआरएनए, डीएनए या फिर tRNA. According to template theory amino acid first comes in contact of. तो टेम्पलेट सिद्धांत प्रोटीन निर्माण से संबंधित है। टेम्पलेट सिद्धांत क्या है? प्रोटीन निर्माण से संबंधित है। इस सिद्धांत के अनुसार सर्वप्रथम टीआरएनए, टीआरएनए, टीआरएनए के एक सिरे पर अमीनो अम्ल क्या होते हैं? जुड़ते हैं, और जिससे जो है, जिसे अमीनो अम्ल का क्या कहते हैं? सक्रियण कहते हैं, एक्टिवेशन ना। तो यहाँ पर डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। टेम्पलेट सिद्धांत के अनुसार अमीनो अम्ल पहले किसके संपर्क में आते हैं? टीआरएनए। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा अमीनो अम्ल भोजन में अवश्य उपस्थित होना चाहिए? तो ये जो है ना वैलीन होना चाहिए। ए ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, वैलीन। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में आवश्यक अमीनो अम्ल की संख्या है, number of essential amino acid in man is बीस, अठारह, दस या फिर आठ। तो देखिए मनुष्य में जो है ना आवश्यक अमीनो अम्लों की संख्या कितनी होती है? दस होती है, और ये अमीनो अम्ल शरीर में नहीं बनते हैं, इसलिए इसे मनुष्यों को अपने भोजन से ग्रहण करना पड़ता है। इसकी कमी से शरीर में अनेकों व्याधियां उत्पन्न हो जाती हैं। ठीक है, तो मनुष्य में आवश्यक अमीनो अम्लों की संख्या कितनी होगी? दस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्रोसोफिला में निम्न में से कौन सेक्स सहलग्नित लक्षण का अति उत्तम उदाहरण है? Which of the following serves as a very good example of sex linked character in Drosophila? White आंख, कर्ल्ड पंख, अवशेषी पंख या फिर कह रहा है सीपिया आंख। तो ऐसे लक्षण जिनके जीन लिंग गुणसूत्रों पर होते हैं सेक्स सहलग्नित यानी कि सेक्स लिंक्ड लक्षण कहलाते हैं, जैसे कि ड्रोसोफिला में व्हाइट आंख तथा मनुष्य में वर्णांधता, हीमोफीलिया आदि। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा व्हाइट आंख, व्हाइट आई, ए ऑप्शन।
अगला क्वेश्चन है, द्विसंकर परीक्षार्थ संकरण का लक्षण प्रारूपी अनुपात होता है। Phenotypic ratio of di hybrid test cross is पंद्रह अनुपाते एक, तीन अनुपाते एक, नौ अनुपाते तीन अनुपाते तीन अनुपाते एक, या फिर एक अनुपाते एक अनुपाते एक अनुपाते एक। तो ये द्विसंकर परीक्षार्थ में जब दो लक्षणों की वंशागति का एक साथ अध्ययन किया जाता है, जब एक साथ अध्ययन किया जाए तो उसे क्या कहते हैं? द्विसंकर क्रॉस कहते हैं। तथा ऐसे क्रॉस से उत्पन्न अज्ञात जो जीनोटाइप वाले जीव का परीक्षण है वो द्विसंकर टेस्ट क्रॉस से करते हैं। तो इसमें अज्ञात जीनोटाइप वाले प्रभावी फिनोटाइप लक्षण वाले जीव का क्रॉस होमोजाइगस से करवाते हैं, अप्रभावी, समयुग्मजी अप्रभावी। तो जिसका अनुपात क्या होगा? डी ऑप्शन हो जाएगा एक अनुपाते एक अनुपाते एक अनुपाते एक। अगला क्वेश्चन है, डीएनए पॉलीमरेज का संबंध है। DNA polymerase is related with DNA duplication, RNA duplication, transcription या फिर कह रहा है प्रोटीन सिंथेसिस। तो इसमें जो है डीएनए से डीएनए निर्माण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? डुप्लीकेशन, डुप्लीकेशन कहलाती है या रिप्लिकेशन कहलाती है। तो इस क्रिया में सहायक मुख्य एंजाइम जो है वो क्या है? डीएनए पॉलीमरेज। अब डीएनए का जब रिप्लिकेशन होता है वो कोशिका चक्र की एस अवस्था में होता है। तो डीएनए से आरएनए का निर्माण ट्रांसक्रिप्शन तथा आरएनए से प्रोटीन का निर्माण ट्रांसलेशन कहलाता है। तो यहाँ पर इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, डीएनए के द्विगुणन से। अगला क्वेश्चन है, डीएनए का संश्लेषण कहलाता है। Synthesis of DNA is called replication, transcription, translation या फिर कह रहा है एमिनेशन। तो यहाँ पर जो है ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, रिप्लिकेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुलेखन के बाद कह रहा है कि डीएनए के अणु क्या हो जाते हैं? नष्ट हो जाता है, कोशिका द्रव्य में चला जाता है, और सी ऑप्शन कह रहा है स्वतः द्विगुणन हो जाता है, या फिर कह रहा है अपनी प्रारंभिक संरचना में बदल जाता है। After transcription the DNA molecules कह रहा है क्या होता है? तो देखिए डीएनए से डीएनए से आरएनए, डीएनए से आरएनए की आरएनए के निर्माण की जो प्रक्रिया होती है ना वो कहलाती है ट्रांसक्रिप्शन। और यूकैरियोट्स में यह केंद्रक में तथा प्रोकैरियोट्स में कोशिका द्रव्य में होती है। तो ट्रांसक्रिप्शन प्रक्रिया के दौरान द्विसूत्री द्विसूत्री जो है डीएनए और एक सूत्री डीएनए में परिवर्तित हो जाता है। द्विसूत्री डीएनए एक सूत्री मतलब डबल जो स्टैंडर्ड डीएनए है वो सिंगल स्टैंड डीएनए में परिवर्तित हो जाता है। तो यहाँ पर जो कि ट्रांसक्रिप्शन पूर्ण होने के बाद पुनः डबल स्टैंडर्ड में परिवर्तित हो जाता है। तो जबकि नया बना जो आरएनए है वो कोशिका द्रव्य में चला जाता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अपनी प्रारंभिक संरचना में बदल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहलग्नता युग्मन एवं प्रतिकर्षण परिकल्पना का सूत्र दिया गया था सटन एवं बोवेरी द्वारा, बेटसन एवं पुन्नेट द्वारा, टी एच मार्गन द्वारा, डब्ल्यू सटन द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटसन एवं पुन्नेट के द्वारा, बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। अगला है, अधिकांश कीटों में लिंग का कह रहा है निर्धारण, लिंग निर्धारण का प्रकार पूछ रहा है। In majority of the insects the sex determination type is X O प्रकार, एक्स वाई प्रकार, जेड डब्ल्यू प्रकार या फिर कह रहा उपरोक्त सभी। तो अधिकांश जो कीटों एवं उभयचरों तथा कुछ मछलियों के गुणसूत्रों में वैसा ही लैंगिक भेद होता है जैसा कि मनुष्य में होता है। मनुष्य में कैसा होता है? यक्स और वाई। तो नर में, नर में क्या होता है? एक्स वाई, और फीमेल में क्या होगा? यक्स यक्स। अच्छा, इसके विपरीत जो है, जो पक्षी होते हैं ना और सरीसृप पतंगे वगैरह होते हैं, उनमें यह क्या होता है? उल्टा होता है। अर्थात नर में लिंग गुणसूत्र कितने होते हैं? जेड जेड, परंतु मादा में असमान यानी कि जेड डब्ल्यू होते हैं। तो कुछ जो इंसेक्ट्स होते हैं यानी टिड्डे हो गए, बग्स हो गए, में यही लिंग भेद नर या मादा में लिंग गुणसूत्रों में से एक की अनुपस्थिति से होता है। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑल, ऑल ऑफ दीज, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्रोसोफिला में कह रहा है लिंग निर्धारण निर्भर करता है वाई क्रोमोसोम्स पर, एक्स क्रोमोसोम्स पर, ऑटोसोम पर, या फिर कह रहा है एक्स क्रोमोसोम एवं ऑटोसोम दोनों पर। In Drosophila sex determination depends on किस पर? तो ये जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, एक्स क्रोमोसोम एवं ऑटोसोम दोनों पर, क्योंकि ड्रोसोफिला मक्खी में मनुष्य तथा अन्य मैमल्स की भांति ऑटोसोम ए तथा लिंग गुणसूत्र एक्स व वाई होते हैं, परंतु इनमें जो लिंग निर्धारण है यक्स तथा ऑटोसोम के अनुपात पर निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन है, नॉनसेंस कह रहा है कोडोन है, तो ये जो है इसमें ए ऑप्शन है, बी ऑप्शन है, सी है और डी है। तो इसमें जो है जो आनुवंशिक कूट है ना उसके कितने चौंसठ जो कोडॉन्स होते हैं उनमें से तीन कोडॉन्स ऐसे होते हैं जो किसी भी अमीनो अम्लों को संकेत नहीं देते हैं, तो इनको जो है समापन कोडोन या नॉनसेंस कोडोन कहते हैं। कौन कौन से होते हैं वो? U A, U A G और एक होता है यू जी ए और अगला होता है यू ए ए। तो देखिए यहाँ पर है कहीं पर नॉनसेंस कोडोन का, तो यहाँ पर जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा C, U A G. U A G है, यू ए ये है, यू जी ए, बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन इसका। अगला क्वेश्चन है, एक सामान्य स्त्री की शादी एक ऐसे व्यक्ति से होती है जिसके पास हाइपरट्राइकोसिस का जीन है। इस दंपत्ति से एक पुत्री और एक पुत्र होता है। इसकी पुत्री में हाइपरट्राइकोसिस के पाए जाने की कितनी संभावना है? तो पहले ये समझ लीजिए कि जो हाइपरट्राइकोसिस होता है ना, ये क्या होता है? कान, कान होते हैं ना, उसमें कान पे जो बाल होते हैं, ये केवल जो है हाइपर, हाइपरट्राइकोसिस वाई सहलग्न के जो गुणसूत्र को होते हैं उसके द्वारा होने वाला रोग होता है, जिसमें कान पर बाल निकल आते हैं। तो यह केवल पुरुषों में होता है और इसकी वंशागति पिता से केवल पुत्र में जाती है, ठीक है, फादर से, फादर से सन। तो यहाँ पर कह रहा है कि जिस कितनी प्रकार की संभावना है, तो यहाँ पर जीरो परसेंट हो जाएगा इसका करेक्ट ऑप्शन ए जो है जीरो परसेंट। अगला क्वेश्चन है, जीन्स शब्द का अभिप्राय है। तो जीन शब्द का क्या अभिप्राय है? प्रोटीन में अमीनो, अमीनो अम्लों की कह रहा है तरतीब, लिंकेज समूह, आरएनए का एक भाग, डीएनए का एक भाग। Sequence of amino acid in protein, a linkage group, a part of RNA, a portion of DNA. तो जो जीन्स शब्द का अभिप्राय है ये है ए पोर्शन ऑफ डीएनए, यानी डीएनए का एक भाग। अगला क्वेश्चन है, जीन्स कह रहा है मुख्यतः बने होते हैं डीएनए से, आरएनए से, लिपिड एवं प्रोटीन से, केवल प्रोटीन से। तो जो जीन्स बने होते हैं वो डीएनए से बने होते हैं, ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, वह परिघटना जिसमें एकल जीन एक से अधिक विशेषक को प्रभावित करता है कहलाती है। The phenomena in which a single gene influences more than one trait is called. तो ऐसी परिघटना में क्या होता है? प्लियोट्रॉपी। प्लियोट्रॉपी में एक जीन द्वारा कई लक्षणों का निर्धारण किया जाता है, जैसे कि ड्रोसोफिला में एक ही जीन पंख का आकार और पंखों पर क्या होते हैं ब्रिस्टल्स, संतुलन का लक्षण। तो यहाँ पर इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, प्लियोट्रॉपी। अगला क्वेश्चन है, संपूरक जीन में नौ अनुपाते तीन अनुपाते तीन अनुपाते एक अनुपात किसमें रूपांतरित होता है? तो देखिए, जो संपूरक जीन है यानी कि कॉम्प्लीमेंट्री जीन, उसमें लक्षण को अभिव्यक्त होने के लिए जीनों की दो विभिन्न, दो जो है विभिन्न एलीली जोड़ियों के बीच ऐसी प्रभाविता होती है कि किसी भी जोड़ी के प्रबल जीन की अभिव्यक्ति तभी होती है जब दूसरी जोड़ी का जो प्रबल जीन है वो भी उपस्थित हो, प्रबल जीन भी उपस्थित हो। तो यहाँ पर जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुपात का बी ऑप्शन, नौ अनुपात सात।
अगला क्वेश्चन है, जब एक जीन दूसरे जीन की सक्रियता को संकेत करता है तब यह घटना कहलाती है। When one gene marks the activity of other gene the phenomena is called. सहप्रभाविता, अपूर्ण प्रभाविता, एपिस्टेसिस या फिर कह रहा पूरक कारक। तो जब एक जीन द्वारा दूसरे जीन की सक्रियता को दबा देना एपिस्टेसिस कहलाता है तथा ऐसे जीन को एपिस्टेटिक जीन तथा दूसरे जीन को हाइपोस्टेटिक जीन कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी, एपिस्टेसिस। अगला क्वेश्चन है, फिलाडेल्फिया गुणसूत्र में कह रहा है स्थानांतरण होता है गुणसूत्र 9 तथा 22 के मध्य, गुणसूत्र सात तथा 17 के मध्य, गुणसूत्र 10 तथा 21 के मध्य, गुणसूत्र 6 तथा 16 के मध्य। क्रोमोसोम्स किसके बीच में होगा? फिलाडेल्फिया जो गुणसूत्र है उसमें स्थानांतरण। In Philadelphia chromosomes the translocation occurs between chromosomes. तो इसमें जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, गुणसूत्र 9 तथा 22 के मध्य। ठीक है, क्रोमोसोम्स 9 एंड 22। अगला क्वेश्चन है, सिस्टिक फाइब्रोसिस किस प्रकार की आनुवंशिक बीमारी है? तो जो सिस्टिक फाइब्रोसिस है ना, उसमें मनुष्यों में होने वाला एक ऑटोसोमल अप्रभावी आनुवंशिक रोग है। यह रोग गुणसूत्र संख्या कहाँ पर? 7 पर स्थित जीन में म्यूटेशन से होता है और इस रोग में पैनक्रियाज ग्रंथि में सिस्ट बन जाता है। पैनक्रियाज ग्रंथि में सिस्ट बन जाता है। तो कह रहा है लिंग सहलग्न अप्रभावी है, ऑटोसोमल प्रभावी है, लिंग सहलग्न प्रभावी है या ऑटोसोमल अप्रभावी है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, ऑटोसोमल अप्रभावी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंगोलॉइड स्थित संबंधित होती है। अभी हमने कल के जो है जेनेटिक्स के प्रैक्टिस सेट में पढ़ा था कि जो ये होती है ना, ये ट्राइसोमी से होती है। ट्राइसोमी मंगोलॉइड या डाउन सिंड्रोम में क्या होता है, 21वीं जो जोड़ी है इसमें गुणसूत्रों, 21वीं जोड़ी के गुणसूत्र दो की जगह कितने हो जाते हैं, 3। तो इस प्रकार के इस रोग में उत्पन्न जो शिशु होते हैं उनमें कुल गुणसूत्रों की संख्या 46 के बजाय कितनी हो जाती है, 47। ठीक है, तो यह जो है ट्राइसोमी सिंड्रोम कहलाता है। तो ये जो है बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है, एक सूत्री पौधे में कह रहा है गुणसूत्रों की संख्या क्या होगी। तो जो एक सूत्रता होती है यानी कि मोनोसोमी, वह दशा है जब किसी एक गुणसूत्र सेट में एक गुणसूत्र की क्या हो जाती है, कमी हो जाती है, और यह एक प्रकार का एन्यूप्लॉइडी गुणसूत्र उत्परिवर्तन है। तो मोनोसोमिक जीव का विकास किससे होता है, गैमेट फॉर्मेशन के समय होने वाले अर्धसूत्री विभाजन में नॉन डिसजंक्शन के कारण होता है। तो इसका हो जाएगा टू एन माइनस वन।
अगला क्वेश्चन है, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में कह रहा है बार काय की संख्या, number of Barr bodies in Klinefelter syndrome is. तो इसमें जो है क्लाइनफेल्टर जो सिंड्रोम है ना, उसमें लिंग गुणसूत्र दो के बजाय तीन और प्रायः कैसे होते हैं, एक्स एक्स वाई, ठीक है, एक्स एक्स वाई होते हैं। अतः यह जो है लिंग गुणसूत्रों के लिए ट्राइसोमिक चवालीस प्लस एक्स एक्स वाई होते हैं, चवालीस और प्लस एक्स एक्स वाई। तो ये सामान्यतः इनमें जो है बार काय की संख्या कितनी होती है, एक होती है, और ये सिंड्रोम नपुंसक होते हैं। तो यहाँ पर ए ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। अगला है बार काय यानी कि जो बार बॉडी है, कह रहा है आर एब्सेंट इन, किसमें अनुपस्थित होती है। तो देखिए जो बार बॉडी है ना वो स्तनधारियों की यानी कि मैमेल्स की जो है मादा फीमेल की दैहिक कोशिकाओं में पाया जाने वाला एक अतिरिक्त एक्स गुणसूत्र होता है जो कि निष्क्रिय होता है। तो यहाँ पर इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, टर्नर सिंड्रोम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में लिंग गुणसूत्र होते हैं एक्स वाई, एक्स एक्स, ए तथा बी दोनों, या फिर कह रहा है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ए तथा बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या होती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, छियालीस। अगला क्वेश्चन है, मेंडल के दूसरे नियम यानी कि स्वतंत्र अपव्यूहन का जो नियम है, कह रहा है इसको दर्शाया जाता है टेस्ट क्रॉस के द्वारा, बैक क्रॉस के द्वारा, एक संकर क्रॉस के द्वारा या फिर द्विसंकर क्रॉस के द्वारा। तो देखिए जो स्वतंत्र अपव्यूहन के नियमानुसार जब दो या फिर दो से अधिक लक्षणों के वंशानुगति का एक साथ अध्ययन किया जाता है तब प्रत्येक लक्षण अन्य लक्षणों से स्वतंत्र रूप से अगली पीढ़ी में वंशानुगत होते हैं। तो दो लक्षणों की वंशानुगति से सब संबंधित अध्ययन डाई हाइब्रिड क्रॉस की सहायता से किया जाता है। डाई हाइब्रिड क्रॉस की सहायता से एक संकर क्रॉस द्वारा एक लक्षण की वंशानुगति का अध्ययन किया जाता है। तो यहाँ पर डी हो जाएगा द्विसंकर क्रॉस द्वारा, डाई हाइब्रिड क्रॉस। अगला क्वेश्चन है, एक संकर क्रॉस का फिनोटिपिक फिनोटिपिक अनुपात बाह्य प्रदर्शन अनुपात होता है एक अनुपात एक, एक अनुपात दो अनुपात एक, नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक, या फिर कह रहा है तीन अनुपात एक। तो इसमें जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये थ्री रेशियो वन, तीन अनुपात एक। तो इस प्रकार से ये रही जेनेटिक्स की practice series two. Next practice set series को प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर करना मत भूलें।